हेलो दोसों, गेट समेश्रीज में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं explain करने जा रहा हूँ difference between delete, drop and truncate जो कि SQL का important topic है और यह important है competitive exams के point of view से या फिर आपके college or university level के exams के point of view से और अगर हम बात करें placement के point of view से वहाँ पे भी बहुत जादा important है क्योंकि जितनी भी maximum companies है they always focus on the DBMS और DBMS में सबसे जादा important topic क्या है SQL तो SQL में हम यहाँ पे discuss कर रहे है delete, drop and truncate के बीच में difference तो start करते हैं सबसे पहले हमारे पास है delete अब delete actual में क्या है delete is a DML command मतलब data manipulation language के अंदर आती है और जहाँ पे हमारे पास select है delete है, update command है, insert command है तो यह आती है DML के अंदर जो कि drop है वो आती है हमारे पास DDL के अंदर that is data definition language जब हम schema को या table को create करते हैं तो creation है, alter है, drop है यह generally आती है हमारे पास DDL के अंदर that is data definition language और जो truncate है, truncate भी हमारे पास किसके अंदर आती है DDL command that is data definition leverage तो यह दोनों जो है वो DDL का part है लेकिन जो delete है वो है DML, लेकिन सबसे ज़्यादा जो important point है वो है कि इनकी functionality क्या है, मतलब यह करते क्या है, तो सबसे पहले start करते हैं delete से, delete में हम करते है, delete में हम करते है table को delete, जैसे let's suppose हमारे पास एक table है student, और student table में let's suppose हमारे पास let's say id है और student का name है, मैं दो ही column ले रहा हूँ, आप जितने margy column यहाँ पे ले सकते हो, तो यहाँ पे id और name है, let's say हमारे पास दो tuples है, 1A, 2B, इस तरीके से हमारे पास जो है वो, एक table बना हुए student, जिसके अंदर दो हमारे पास attributes है, id और name, और tuple let's say 3 ले ले लेते हैं, 1A, 2B, 3 and C, अ अब यहाँ पे अगर बात करें delete, तो delete की functionality क्या है, अगर मुझे इस table की rows को delete करना है, मतलब इस table की tuples को delete करना है, तो मैं क्या use करूँगा, delete command, मतलब अगर मुझे let's suppose इस पूरी row को delete करना है, या इस पूरी row को delete करना है, या फिर इस पूरी row को delete करना है, तो मैं क्या इसमें अगर student के example ले रही है तो यह नि क्या लिखोगे डिलीट फो जितनी भी command यहां पे लिख रहा हूं जितनी भी यहां पर मैं लिख रहा हूं प्रोग्रामिंग यह मैं oracle के corresponding लिख रहा हूं मतलब जो अगर अगर आप oracle 9 आए oracle 10G 12c कोई भी आप use करें और ACL का version तो उसमें actual में ये सारी commands जो है आपकी as it is run होगी MySQL और SQL Server ने कई बार थोड़ा सा difference हो जाता है syntax का लेकिन logic जो है वो as it is same है तो delete from table नहीं करोगे तो क्या होगा पूरे के पूरे table की सारी rows delete हो जाएंगी सारी rows मतलब ये भी delete हो जाएगी ये भी और ये भी तो output यहाँ पर क्या है कि delete from student करोगे 3 rows deleted क्योंकि 3 rows क्या हो जाएंगी delete हो जाएंगी next आते हम drop पे drop का क्या significance है drop में हम क्या करते है drop table table name let's say drop table table का name मैंने student लिया हुए तो आप ले लो drop table student अब drop से क्या होगा drop से क्या होता है drop से पूरा का पूरा schema पूरा का पूरा structure आपका delete हो जाएगा मतलब पूरा का पूरा structure ही खतम हो जाएगा delete में सिरफ rows delete होई थी ये row ये row और ये row delete होई थी तो अगर आप delete करने के बाद describe करते हो मतलब table का structure आग देखना चाहते हो तो describe student करोगे न तो आपको क्या आएगा आपको आएगा id name row कोई नहीं आएगी लेकिन columns आजाएंगे कि id है और एक name है इस table में और id का data type name का data type आपको show हो जाएगा लेकिन अगर आप drop करते हो तो drop के बाद आप मान के चलो कुछ भी नहीं बचा बनलब table का structure भी गया यहाँ पर अब कोई student कुछ नहीं है कोई id कोई name कोई data nothing कुछ भी exist अब नहीं करता तो drop जो है वो काफी dangerous command dangerous in the sense of that's why it is a DDL command इसकी जो authorization है वो generally सिरफ DBA के पास होती है that is database admin क्योंकि अगर आप table को delete कर दोगे तो rows तो automatically delete होई जाएंगी लेकिन delete में सिरफ rows delete हो रही है table का structure आपका as it is जो है वो पड़ा हुए तो यानि यह हमारे पास जो आता है difference delete और drop के बीच में अब आते हैं हम truncate के उपर तो truncate का यहाँ पर functionality क्या है truncate भी क्या करता है rows को delete करता है तो करते कैसे truncate table का name जैसे मैंने यहाँ पर student table ही लिए हुआ है तो मैंने direct command लिख रहा हूँ truncate student मतलब truncate करने table को delete करने लेकिन truncate करेगा क्या truncate भी सारी की सारी rows को delete करेगा मतलब यह वाली row यह row और यह row तीनों tuples जो है तीनों rows आपकी delete हो जाएंगी अब यहाँ पर कई बार आ जाता है कि फिर delete और truncate में क्या difference है drop का तो समझ आता है कि rows भी delete हो जाएंगी पूरा का पूरा table delete हो जाएगा सारे के सारे attributes automatically खत्म हो जाएंगे कुछ भी नहीं बचेगा अगर आप drop के बाद describe करते हो student तो आपको error आजाएगी कि there is no student object क्योंकि student कोई है ही नहीं लेकिन truncate अगर आप करते हो तो truncate के बाद अगर आप describe करोगे न तो describe करने के बाद आपको as it is जैसे delete की output आती है id और name मतलब columns आपको show होंगे लेकिन tuple show नहीं होगी तो यहाँ पर question आता कि फिर इन दोनों के बीच में क्या difference है इन दोनों के बीच में जो main difference है वो ये कि truncate एक बार में सारी rows को delete करते है मतलब आपके पूरे table के उपर lock लगा लेगा तो उस table में जितनी भी rows है 1000, 2000, 15, 20 जितनी भी rows है सारी एक बार में in one go सारी rows delete हो जाएंगी लेकिन delete में क्या करते हैं delete में हम एक एक करके rows को delete करते हैं मतलब यहाँ पे table को log लगाएगा लेकिन मेरे पास अगर delete from student करोगे तो सारी rows delete हो जाएंगी लेकिन delete के साथ एक where का भी option है कैसे? delete from table name delete from student जैसे कि मैंने student के example लिया हुआ है let's suppose मुझे सिरफ पहली rows को delete करना है मतलब सिरफ इस rows को delete करना है बाकी की दो rows को delete नहीं करना तो यह भी flexibility होनी चाहिए let's suppose अगर आप student का database में काम कर रहे हो और student के database में let's say 10,000 students का data है तो यह थोड़ी ना जुरूरी है कि आप हर बर सारी rows को delete करोगे हो सकता है कि 2-3 student आपके छोड़के चलेगे university या college छोड़के चलेगे तो आप चाते हो कि उनका data delete कर दे अब उनका data delete करने का मनलब यह थोड़ी ना कि सारे students के table मतलब पूरे rows को delete करोगे नहीं आप सिरफ specific row को delete करोगे तो specific row को delete करने की option किसमे है delete में है कैसे delete from table name मतलब student where let's suppose id is equal to 1 तो अगर आप id is equal to 1 करोगे तो क्या होगा इसको execute करोगे तो यह row delete हो जाएगी लेकिन बाकी की दो row आपकी as it is है तो delete में option है कि अगर आप delete from student करोगे तो सारी rows delete हो जाएगी अगर आप where use करोगे तो जो specific row आप delete करना चाते हो वो आप delete कर सकते हो मनलब condition यहाँ पर दे सकते हो trunket में कोई condition नहीं है तो उससे होता क्या है तो हमारे पास यह कह सकते हो आप delete जो है वो कहीं न कहीं आपकी slower है slower क्यों है और यह faster क्यों है इसका भी reason मैं आपको बदा देता हूँ क्योंकि जो trunket है वो एक बार में सारी rows को delete करती है पूरे के पूरे table को lock लगाके सारी rows एक बार में delete अब अगर आप rollback करोगे let's suppose आपने commit से पहले rollback किया rollback अगर आप student table को rollback करना चाओगे तो it is not possible यह possible नहीं है reason उसका क्या है कि यहाँ पे कोई भी log नहीं बना log का मतलब क्या है कि कोई भी ऐसी file नहीं बनी backend पे जो temporarily एक बार store करके रखे कि जो आपने delete किया या जो आपने हटाया उसको हम वापिस लेके आ सकते हैं लेकिन delete में हमारे पास यह option है कि अगर आप delete करते हो और फिर अगर आप rollback करना चाहते हो let's suppose आप rollback करते हो student लिखने की जूरती नहीं यहाँ पे direct अगर आप rollback करते हो ना जाएगी मतलब इसका कही ना कही एक log बन जाता है log actual में होता क्या है कि जो भी आप काम जैसे history है browser में आप जो भी काम कर रहे हो उसकी history में क्या बन गया एक log बनता जा रहा है तो उस log से क्या होता है आप कही ना कही recover कर सकते हो data को आपके पास option है recover करने की, तो यह कही न कही क्या करता है, पहले log में data को डालेगा, फिर उसको table से delete करेगा, तो यहाँ पर जो है, procedure वह थोड़ा सा slow हो जाता है, क्योंकि यहाँ पहले मैं log में डाल रहा हूँ, फिर मैं delete कर रहा हूँ, ट्रंकेट में क्या है, मैं बिना कुछ देके direct delete कर रहा जैसे आपके जैसे table में, मलब आपकी अगर हम computer में बात करें, तो अगर आप shift delete करते हो, तो shift delete मतलब एक तरह से आप truncate कर रहे हो, आपने उसको permanently हटा दिया, recycle bin में वो नहीं गया, अगर आप delete करते हो, तो उसका मतलब क्या है, कि आपका वो recycle bin में है, तो आप उसको recover कर सक तो यह procedure जो है, कहीं न कहीं flexible है, लेकिन इसकी वजह से यह slower हो जाता है, reason मैंने आपको बता दिया, कि यह पहले log में डालेगा, फिर उसको delete करेगा, तो ताकि मैं कहीं न कहीं rollback जो है, वो कर सकूं, recover कर सकूं, तो इस वजह से slower है, लेकिन यह क्या है faster, यह एक बार में सारी rows को delete करेगा, trunket के साथ हम कोई where condition कुछ नहीं लगा सकते, और अगर हम बात करें drop की, तो drop तो मैंने आपको पहली बता दिया, कि पूरा का पूरा table ही आपका हट जाएगा, तो अब rollback कर सकते हैं, नहीं, यहाँ पे कोई rollback allowed नहीं है, पूरा का पूरा table जो है, वो आपका हट जाएगा, तो यह difference है, basically delete, drop and trunket में, thank you.